हेलो दोस्तों, मैं जयकांत सैनी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल BharatIQ में। हम डिस्कस कर रहे हैं Rajasthan Patrika Newspaper जयपुर एडिशन 29 और 30 अगस्त। इसके पहले यहाँ पे कुछ ये जो न्यूज़ एनालिसिस है कुछ दिनों का ब्रेक हो गया है, तो वो मैं अभी आने वाले समय में उनको एडजस्ट कर दूंगा। कुछ समय के चलते यहाँ पे वीडियोस नहीं बन पाई थी, तो ये है 29 और 30 अगस्त का वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए ताकि आपको अच्छे से सारी की सारी चीज़ें समझ आ सकें। तो शुरू करते हैं आज का डिस्कशन बिना किसी देरी के। यह है इंपॉर्टेंट डे है, 29 अगस्त की ये बात है। तो 29 अगस्त को भारत के अंदर सेलिब्रेट किया जाता है नेशनल स्पोर्ट्स डे। तो नेशनल स्पोर्ट्स डे इस बार इंपॉर्टेंट हो जाता है। कारण क्या है इसका कि ये जो स्पोर्ट्स डे है ये समर्पित किया गया है मेजर ध्यानचंद साहब को। आपको पता होना चाहिए कि ये जो स्पोर्ट्स डे बनाया जाता है मेजर ध्यानचंद साहब को समर्पित है। और इस बार एक नया चेंज किया गया है कि स्पोर्ट्स के फील्ड में सबसे बड़ा जो अवार्ड है उसका नाम था राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड। मैं इसको था इसलिए बोल रहा हूँ कि अब इसका नाम बदल दिया गया है केंद्र सरकार के द्वारा, इसका नाम कर दिया गया है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड, इसका भी कर दिया गया नाम। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता हो जाता है और आपसे पूछा भी जा सकता है कि राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड का नाम अभी क्या कर दिया गया है, तो आपको पता होना चाहिए। इसीलिए इंपॉर्टेंट हो गया है नेशनल स्पोर्ट्स डे। इसकी थीम 2021 की क्या है ये मुझे आप कमेंट्स में कमेंट करके जल्दी से बताइए। यहाँ ये है 29 अगस्त की न्यूज़ है ये, तो 29 अगस्त की अभी इसका डिस्कस कर रहे हैं हम सबसे पहले। तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, इसे हम डिटेल में देख लेते हैं, आपके काम की चीज़ है ये। हालांकि इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए इतनी नहीं है, लेकिन आपके लिए ज़रूरी है जनरल वे में एक। तो बात की जा रही है एक देश एक नंबर की, यानी कहीं ना कहीं चीज़ों को यूनिफॉर्म करने की बात की जा रही है, सेंट्रलाइज करने की बात की जा रही है। आप देख रहे हैं कई सारे कानून, कई सारे लॉज, एक देश एक कानून, एक जैसे कि जीएसटी को लेकर भी यही बात की गई। तो यहाँ पे सारी की सारी चीज़ों को यूनिफॉर्म किया जा रहा है ताकि एक ही जगह पे डेटा उपलब्ध रहे। यहाँ पे तो बात की जा रही है अब एक देश एक नंबर, यानी कि जो व्हीकल्स पे नंबर होते हैं उनकी बात की जा रही है। कि ऐसा होता था कि दूसरे राज्य में नया रजिस्ट्रेशन आपको कराना पड़ता था। आप यदि हरियाणा से कोई चीज़ खरीद कर ले जा रहे हैं और आप Rajasthan में लेके जा रहे हैं उसे, तो यहाँ पे आपको Rajasthan में रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता था, ये चीज़ें रहती थी। अभी क्या होगा कि आप अगर हरियाणा में रजिस्ट्रेशन करा करा देते हैं अपना, तो उसको फिर आप अगर किसी और स्टेट में जाते हैं, हरियाणा, दिल्ली, पंजाब कहीं भी जाएंगे तो ये आपका वैलिड रहेगा, आपको रजिस्ट्रेशन चेंज कराने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं पड़ेगी ये लागू होने के बाद। तो दूसरे राज्य में नया रजिस्ट्रेशन कराने की आवश्यकता नहीं नहीं होगी एक देश एक नंबर के बाद। तो बता रहे हैं कि अब गाड़ियों का बीएच रजिस्ट्रेशन होगा। बीएच इसका मतलब है, ये सिंबल होगा बीएच, इसका मतलब है भारत, ये कोड होगा बीएच यहाँ पे। तो सभी राज्यों में बेरोक टोक यहाँ पे गाड़ियाँ अभी दौड़ सकेंगी, आपको सेपरेट रजिस्ट्रेशन की आवश्यकता नहीं होगी दूसरे राज्य में जाने पर। तो आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का नंबर दिखाई देगा। वाई वाई का मतलब है किस वर्ष गाड़ी आपने परचेज की है। बीएच हर नंबर पे दिखाई देगा, इसका मतलब है भारत की सीरीज है बीएच। और चार ये जो हैशटैग दिखाए गए हैं यहाँ पे, ये चार अंकों का रैंडम नंबर होगा ये, और इसके बाद अंग्रेजी के दो लेटर यहाँ पे होंगे। तो इस प्रकार का दिखाई देगा ये नया जो नंबर बताने की बात की जा रही है।
इसके अलावा कुछ और चीज़ें यहाँ पे कि बता रहे हैं कि वर्तमान में जो टैक्स की व्यवस्था है, जब आप नया रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो आप पंद्रह साल का टैक्स एग्री मतलब कि आपको एडवांस में ही पे करना होता है। जब आप अपनी गाड़ी का रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो वहाँ पे आपसे पंद्रह साल का टैक्स वसूल कर लिया जाता है, इसीलिए रजिस्ट्रेशन चार्जेस काफ़ी ज़्यादा आते हैं जब भी हम कोई नया व्हीकल खरीदते हैं। तो यहाँ बता रहे हैं कि नया ये लागू होने से एक देश एक नंबर, यहाँ पे आपको जो रोड टैक्स है वो आप जब नया गाड़ी खरीदेंगे तो केवल 10 साल का ही पे करना होगा, तो आपकी जेब से कम यहाँ पे खर्चा होगा। तो ये एक अच्छी बात बोली जा रही है। अन्य राज्य में गाड़ी ले जाने पर फिर रजिस्ट्रेशन कराने की आवश्यकता नहीं होगी, जो कि पहले होती थी। यदि दो वर्ष पुरानी गाड़ी का दूसरे राज्यों में रजिस्ट्रेशन कराना हो तो दोबारा 12 या 13 वर्ष के लिए टैक्स का भुगतान यहाँ पे करना होता है। आप दोबारा जब रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो 12 या 13 वर्ष का टैक्स का भुगतान करना होता है, तो ये आप इससे बच जाएंगे यहाँ पे यदि ये पॉलिसी लागू हो जाती है। इसके लिए कवायद चल रही है सरकार की। आगे देखें आप, इसमें बता रहे हैं कि आरटीओ के पास जाने की जरूरत बिल्कुल नहीं होगी आपकी। रोड टैक्स भी बता रहे हैं यहाँ पे कि ये भी कम हो जाएगा और इलेक्ट्रॉनिक वाहन पे बता रहे हैं कि दो परसेंट रोड टैक्स यहाँ पे कम लगाया जाएगा। ये रोड टैक्स की बात यहाँ पे की जा रही है। स्लैब बताए गए हैं दस लाख तक की गाड़ी है तो आठ परसेंट, दस से बीस लाख तक की दस परसेंट, इस प्रकार की स्लैब बताई गई है। और इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स पे काफ़ी ज़्यादा फोकस दिया जा रहा है। आपको पता है बजट के अंदर फेम स्कीम लाई गई थी, F A M E faster adoption manufacturing hybrid and electronic vehicle की बात की जा रही है। अभी कई सारे स्कूटर मार्केट के अंदर आ गए हैं, कार्स भी मार्केट के अंदर आ गई हैं जो कि इलेक्ट्रिक कार हैं, इलेक्ट्रिक स्कूटर हैं, लेकिन रेट काफ़ी ज़्यादा है इनकी। तो कहीं ना कहीं सरकार के द्वारा इस स्कीम के तहत उनको सब्सिडी देने का काम किया जाता है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसके अलावा बता रहे हैं कि एक सितंबर से बम्पर टू बम्पर इंश्योरेंस भी लागू हो जाएगा। मद्रास हाईकोर्ट के द्वारा जो आदेश दिए गए थे उनको, उनके तहत ये काम किया जा रहा है। क्या है ये बम्पर टू बम्पर इंश्योरेंस? तो इसमें क्या होगा कि पाँच वर्ष के लिए यानी पाँच सालों के लिए ड्राइवर यानी कि चलाने वाला और उसमें बैठे हुए लोग पैसेंजर और जो वाहन का मालिक है, इन तीनों का यहाँ पर इंश्योरेंस किया जाएगा। इसीलिए इसको नाम दिया गया बम्पर टू बम्पर। वाहन का सौ फीसदी इंश्योरेंस होगा। इंश्योरेंस कंपनी डेप्रिसिएशन की कटौती यहाँ पर नहीं कर पाएंगी और एक्सीडेंट के बाद पार्ट्स बदलने पर पूरा भुगतान इंश्योरेंस कंपनी को यहाँ पर वहन करना होगा। तो ये कुछ चीज़ें लेकर आने की बात की जा रही है जो कि बहुत ही अच्छी है भारत के अंदर। तो इस प्रकार के बदलाव की प्रक्रिया यहाँ पे शुरू हो गई है। आगे बात की जा रही है, ये भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए जो भी ट्रैवल करते हैं आप लोगों में से जो भी व्यूअर्स हैं, तो बात की जा रही है एसी थ्री इकोनॉमिक यानी कि ये नई क्लास लाने की बात की जा रही है ट्रेन्स के अंदर। तो एसी थ्री इकोनॉमी, अभी तक एसी थ्री हुआ करती थी, लेकिन अब उसमें भी एक इकोनॉमी क्लास लाने की बात कर रहे हैं जो कि एसी थ्री टायर से उसका किराया तकरीबन आठ फीसदी यहाँ पे कम होगा। तो ये बात बताई जा रही है, तो ये अच्छी बात है। हर प्रकार सभी मेल और एक्सप्रेस गाड़ियों के अंदर एसी थ्री इकोनॉमी कोच यहाँ पे लगाए जाएंगे ताकि रेलवे में जो भी एसी में यात्रा करना चाहते हैं तो उनके लिए इस प्रकार की ये सुविधाएं स्टार्ट की जा रही हैं।
आगे बात की जा रही है, ये बात की जा रही है नीरज नीरज चोपड़ा साहब के द्वारा इस बार ओलंपिक के अंदर जो कि जापान के टोक्यो में आयोजित हुए हैं वहां पे गोल्ड मेडल जीता गया है जेवलिन थ्रो में। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इनके बारे में आपको बहुत कुछ पता होना चाहिए। तो इनके नाम से अभी एक स्टेडियम बनाया जा रहा है पुणे के अंदर, इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है इसके बारे में जानना। तो बात कर रहे हैं कि नीरज चोपड़ा, आपको पता है कि ये सूबेदार थे भारतीय फौज के अंदर, तो इनके नाम से, नीरज के नाम से पुणे कैंट के आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट में एक स्टेडियम का नामकरण किया गया है। तो अब इसका नाम है Neeraj Chopra stadium army sports institute Pune cantt. तो ये इसका नाम यहाँ पे किया गया है। इसका अनावरण रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी के द्वारा किया गया है। इंपॉर्टेंट हो जाता है। मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, इस बार सात मेडल टोटल जीते गए हैं, जिनमें से कि एक गोल्ड मेडल इनके नाम है और छः कौन लोग हैं और उन्होंने किस छः लोगों के नाम बताइए और किस स्पोर्ट्स से संबंधित हैं वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जल्दी से बताइए। ये 30 अगस्त की न्यूज़ है यहाँ पे। तो बात की जा रही है अफगानिस्तान के बारे में। अफगानिस्तान में बहुत ज़्यादा डिस्ट्रेस्ट यहाँ पे, अनरेस्ट सॉरी देखने को मिल रहा है काफ़ी ज़्यादा। आपको पता है कि किस प्रकार से तालिबानी के द्वारा वहाँ के लोगों का शोषण किया जा रहा है, लोगों के ऊपर अत्याचार किए जा रहे हैं, मौतें देखने को मिल रही हैं, ब्लास्ट देखने को मिल रहे हैं। तो उसको लेकर के बात की जा रही है यहाँ पे अमेरिका ने तालिबान को सौंपी है तबाही के सामान। मतलब कि आपको पता है कि अमेरिका बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है हथियारों को लेकर, बहुत अच्छे अच्छे हथियार दुनिया के बनाए जाते हैं अमेरिका के अंदर। तो अमेरिका को तो बस पैसा कमाना, देख सकते हैं कि बासठ पॉइंट सैंतालीस खरब के हथियार अमेरिका के द्वारा बेचे गए इन तालिबानियों को। तो आप देखिए कि एक तरफ तो अमेरिका चाह रहा है कि तालिबान को शांत करना चाह रहा है, अफगानिस्तान में कहीं ना कहीं पीस लाने की कोशिश कर रहा है, और आप देखिए दूसरी तरफ वही यूएसए अफगानिस्तान में तालिबानियों को हथियार सेल कर रहा है। इसका सीधा सा मतलब है कि कहीं ना कहीं यूएसए ही चाहता है कि इस प्रकार की जो अनरेस्ट है दुनिया भर के अंदर बनी रहे, उसको मतलब इनका जो मोटिव है, जो हिडन जो इनका एजेंडा होता है कहीं ना कहीं इकोनॉमिक होता है। तो अब आप देख सकते हैं कि किस प्रकार की स्थिति बनी हुई है अफगानिस्तान के अंदर, और उसमें कहते हैं ना कि आ, कि आग में घी आग में घी डालने का काम जो किया जा रहा है यहाँ पे वो यूएसए के द्वारा किया जा रहा है, क्योंकि ऐसे वक्त पे हथियार सेल करना कहीं ना कहीं ये उकसाने वाली बात है और कहीं ना कहीं पावरफुल बनाने का काम किया जा रहा है तालिबान को अफगानिस्तान के अंदर। तो इस प्रकार की बात बोली जा रही है। ये आप देख सकते हैं हथियारों के बारे में कुछ यहाँ पे चीज़ें बताई गई हैं, किस किस प्रकार के हथियार हैं ये। तो बात कर रहे हैं कि एयरपोर्ट पर जाते फिदायीन पर अमरीकी बमबारी यहाँ पर देखी गई है, ये कुछ बात की जा रही है। तो जो बाइडेन ने दी थी चेतावनी, ये उनकी जो अपनी अलग बातें चल रही हैं तालिबानियों के साथ अफगान यूएसए की, तो वो सारी सी की सारी चर्चाएं, लेकिन ये कहीं ना कहीं गलत काम है कि इस प्रकार से हथियार सेल किए जा रहे हैं आतंकियों को। ये एक और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है भारत के लिए, खेलों को लेकर के बहुत अच्छा इस बार ये वर्ष रहा है भारत के लिए। तो अब बात की जा रही है टोक्यो के अंदर ही पैरा ओलंपिक यहाँ पे अभी आयोजित हुए थे, तो उसमें तीन अवार्ड भारत के द्वारा जीते गए हैं। सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे हो जाता है टेबल टेनिस। पहली बार किसी के द्वारा टेबल टेनिस में अवार्ड जीता गया है और वो भी सिल्वर। तो सिल्वर मेडल यहाँ पे जीता गया है टेबल टेनिस में। इनका नाम है भाविना। तो भाविना के द्वारा टेबल टेनिस के क्षेत्र में ये अवार्ड जीता गया है। तो बता रहे हैं कि पैरा ओलंपिक में टेबल टेनिस में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बनी है ये। इनके पास स्वर्ण पदक जीतने का मौका था लेकिन ये नहीं जीत पाई। तो इनका नाम आपको पता होना चाहिए, भाविना, ये बात की जा रही है। दूसरी है हाई जंप। तो हाई जंप में एशियाई रिकॉर्ड की यहाँ पे बराबरी की है, इनका नाम है निषाद। तो निषाद के द्वारा यहाँ पे रजत पदक जीता गया, यानी कि आप देख सकते हैं ये दूसरा अवार्ड है यहाँ पे निषाद के द्वारा जीता गया है रजत पदक। और बात की जा रही है यहाँ पे तीसरे अवार्ड की, तो इनका नाम है विनोद। तो डिस्कस थ्रो की बात है, ये स्पोर्ट है इनका डिस्कस थ्रो। डिस्कस थ्रो में भी सर्वश्रेष्ठ यहाँ पे प्रदर्शन किया गया है। तो पुरुषों की डिस्कस थ्रो को डिस्कस थ्रो एफ फिफ्टी टू स्पर्धा में विनोद उन्नीस पॉइंट इक्यानवे मीटर के साथ तीसरे स्थान पर रहे। हालांकि उनका पदक विरोध के बाद होल्ड पर डाल दिया गया है। तो ये इनके बारे में बात की जा रही है कि अभी इनके बारे में क्लियर नहीं है कि इनको मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो मेन आपको इनको याद रखना है कि भाविना और निषाद के हौसलों की चांदी, यानी कि इनको ये चांदी के अवार्ड मिल गए हैं, सिल्वर अवार्ड की वहाँ पे बात की जा रही है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि स्पोर्ट्स में काफ़ी अच्छा इस बार किया जा रहा है। दोनों के नाम याद रखिएगा और इनसे संबंधित स्पोर्ट्स भी आप याद रखिएगा। आगे बात की जा रही है, ये Rajasthan के अंदर जो रिफाइनरी प्रोजेक्ट है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है। तो बात कर रहे हैं ग्यारह हज़ार करोड़ का निवेश, एक लाख से अधिक रोजगार देगा पी सी पी I R. तो ये इंपॉर्टेंट यहाँ पे बन जाती है प्रोजेक्ट भारत के Rajasthan के अंदर जो है। मुझे बताइए इस प्रोजेक्ट की टोटल कॉस्टिंग कितनी है, ये प्रोजेक्ट कहाँ पर स्थापित किया जा रहा है, Rajasthan के अंदर किस जिले में स्थापित किया जा रहा है और इस प्रोजेक्ट के अंदर किसकी कितनी भूमिका है, यानी कि राज्य सरकार का कितना परसेंटेज है और दूसरा प्लेयर कौन है उसका नाम बताइए और उसका कितना इसके अंदर परसेंटेज है। ये प्रश्नों का जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जल्दी से बताइए। बात की जा रही है सीमा विवाद की, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन की यहाँ पे बात की जा रही है, जो कि सीमा विवाद वहाँ पे चलता रहता है। तो उसके ऊपर ये एक एडिटोरियल यहाँ पे लिखा गया है। एडिटोरियल क्या मतलब थोड़ी सी एक बातें लिखी गई है अरुण कुमार साहब के द्वारा। तो बता रहे हैं देश में आ, मतलब आज़ादी से लेकर अब तक अलग थलग सा ही माना गया है पूर्वोत्तर राज्य को। जब भी यह क्षेत्र चर्चा में आया है वजह उग्रवादी रहा है, इसमें सीमा विवाद रहा है। दरअसल इस क्षेत्र में आज़ादी के बाद असम ही एक इकलौता राज्य था, मतलब कि जो मेन हम राज्य बोलते हैं नॉर्थ ईस्ट में वो असम ही था। लेकिन प्रशासनिक दृष्टियों को प्रशासनिक लिहाज से यहाँ पे कई सारे नए राज्य बनाए गए, लेकिन उनकी सीमाओं का निर्धारण नहीं हुआ, ना ही संस्कृतियों का समावेशन हुआ। यही वजह है कि कभी असम की मिजोरम तो कभी मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड से अनबन होती रही है, अनबन होती रहती है यहाँ पे। तो मुझे बताइए, हाल ही में चर्चा में था, अभी दो राज्यों के बीच विवाद था नॉर्थ ईस्ट रीजन में, वो मुझे राज्यों के नाम बताइए, उनके नाम क्या थे। तो बात कर रहे हैं वोट बैंक बहुत ज़्यादा ना होने के कारण राजनीतिक पार्टियां और सरकारें भी इस तरफ ध्यान नहीं देती हैं। इनकी चुप्पी का नतीजा सीमावर्ती इलाकों की आवाम को भुगतना पड़ता है। संसाधनों को लेकर बीते दो तीन वर्षों में इनमें आपसी तकरार ज़्यादा बढ़ गया, आबादी और जीविकोपार्जन के दबाव से जमीन का मुद्दा उठने लगा है। तो लैंड को लेकर के बहुत इश्यूज हो गए हैं, क्योंकि बाउंड्री जो है वो यहाँ पे क्लियर कट नहीं है इन राज्यों के बीच में, और फिर इनका कल्चर जो है वो कहीं ना कहीं एक दूसरे से मैच होते हैं, तो लोगों की कहीं ना कहीं आप समझ सकते हैं ना कि कल्चर की कोई बाउंड्री आप डिफाइन नहीं कर सकते हैं लोगों के जो कल्चर हैं। सपोज कि कुछ लोग यहाँ रह रहे हैं, उसी कल्चर के सेम लोग यहाँ पर भी रह रहे हैं और ये एक बाउंड्री लाइन जा रही है, तो आप कैसे इसे डिफाइन कर सकते हैं? तो इस प्रकार की चीज़ें सामने आती हैं। बात की जा रही है इनर लाइन परमिट की, तो इस प्रणाली में असम के साथ कम से कम चार राज्यों की सीमा विवाद का प्रमुख कारण है। इलाके के चार राज्य अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम और मणिपुर में इनर लाइन परमिट प्रणाली लागू है। इसके बिना बाहर का कोई व्यक्ति इन राज्यों में नहीं पहुंच सकता है। मतलब कि ये है अरुणाचल प्रदेश, यहाँ पे है नागालैंड और फिर है आपका मणिपुर और उसके नीचे है मिजोरम। तो ये जो राज्य है यहाँ पे, तो अगर आपको कहीं भी विजिट करने जाना है इन राज्यों के अंदर तो आपको इनर लाइन परमिट लेना होगा। इसके बिना आप इन राज्यों में विजिट नहीं कर सकते हैं। एज ए टूरिस्ट बात की जा रही है यहाँ पे। तो बता रहे हैं कि इसके अलावा परमिट में लिखी अवधि तक ही वहाँ रुका जा सकता है, लेकिन राज्यों के लोग बिना किसी रोक के असम में आवाजाही कर सकते हैं। इससे असम के संसाधनों और बाजारों का सबसे ज़्यादा यहाँ पे दोहन हुआ है। तो असम के लिए बता रहे हैं कि इस प्रकार की जो पीड़ा देखने को मिलती है असम के लोगों को, वहाँ पे जो उनके संसाधन है उनका दोहन हुआ है, उसकी बातें की जा रही हैं। यही टीस है कि असम को बार बार उद्वेलित करती है। केंद्र और राज्य सरकार ने पिछली गलतियों को सुधारने के बजाय अब भी आंखें मूंदे हुई हैं। जब फिर राज्यों की सीमा पर चली गोलियां तब इनकी नींद खुलेगी। तो ये बात की जा रही है जो कि अभी देखने को मिला था। दो राज्यों के बीच वहाँ पे जो विवाद देखा गया था बाउंड्री लाइन पे, वो काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहा था। तो मुझे बताइए उन राज्यों के नाम की वो राज्यों के नाम क्या हैं। बात की जा रही है ये कृष्ण जन्माष्टमी की धूम है, तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बाज़ार में अच्छी रौनक रहेगी, ये बात बोली जा रही है। दूसरी बात बोली जा रही है कि ऑनलाइन बाज़ार जो है उनकी काफ़ी धूम है, लेकिन जो खुदरा ग्राहक हैं उनका इंतजार है अभी। जो रिटेलर हैं, मार्केट जो है, मतलब जो ऑफलाइन की हम बात करते हैं, मार्केट में जाके सामान जो खरीदते हैं, तो लोकल पर संकट की बात की जा रही है। ऑनलाइन काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे हावी हो रहा है, ई कॉमर्स से बाज़ार जो है वो ठप हो रहे हैं त्योहारी सीजन में, तो इसकी बात ये की जा रही है यहाँ पे। म्यूचुअल फंड में निवेश कर बन सकते हैं अमीर, ये बात की जा रही है। म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट की बात यहाँ पे की जा रही है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट मुद्दा, इंपॉर्टेंट एक साधन बन गया है इनकम जनरेशन का, किस प्रकार के से लोगों के द्वारा यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया जाता है। जल्द शुरू हो सकती है टेस्ला की बिक्री, टेस्ला के बारे में बात की जा रही है, कार बनाने वाली कंपनी है बहुत अच्छी, तो इनके बारे में बताया जा रहा है। टैक्स कानून को खत्म करने का ड्राफ्ट यहाँ पर तैयार किया गया है, ये बात की जा रही है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने केरन एनर्जी और वोडाफोन पीएलसी जैसी कंपनियों के खिलाफ पिछली तिथि से टैक्स की मांगों को छोड़ने की दिशा में कदम उठाते हुए नियमों का मसौदा यहाँ पर अभी जारी किया है। तो ये विवाद आपको पता होना चाहिए, बहुत ज़्यादा चर्चा में रहा था केरन एनर्जी और वोडाफोन का जो मामला था टैक्स को लेकर के। महंगाई जानने को आरबीआई करेगा सर्वे, तो आरबीआई के द्वारा यहाँ पे एक सर्वे करने की बात की जा रही है जो कि जानेगा कि इन्फ्लेशन अभी कैसा चल रहा है मार्केट के अंदर, तो ये बात बोली जा रही है।
आगे बात की जा रही है, ये भी इंपॉर्टेंट स्पोर्ट्स के फील्ड में एक उपलब्धि है भारत के लिए कि रोहित के द्वारा यहाँ पे जीता गया है स्वर्ण पदक। तो एशियाई जूनियर बॉक्सिंग की बात की जा रही है, स्पोर्ट है बॉक्सिंग का और जूनियर ये प्रतिस्पर्धा यानी कि एशियाई जूनियर बॉक्सिंग में रोहित के द्वारा यहाँ पे गोल्ड मेडल जीत लिया गया है। तो आपको ये भी चीज़ें कई बार याद रखनी होती हैं क्योंकि ये जो कंपटीशन है इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं होते हैं, लेकिन जब कोई गोल्ड मेडल की बात आती है तो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए कि एशिया जूनियर बॉक्सिंग में रोहित के द्वारा यहाँ पे गोल्ड मेडल जीता गया है। तो इस प्रकार की चीज़ें भी आपसे पूछी जा सकती हैं। ये बात की जा रही है, यहाँ पे एक शोध किया गया है कि एलईडी लाइट से घट रही है कीट पतंगों की आबादी। जब आपने देखा होगा पहले जो कीट पतंगे बहुत ज़्यादा दिखाई देते थे वहाँ पे आपने बल्ब देखे होंगे, येलो कलर की जो लाइट निकलती थी, लेकिन अभी ट्रांसफॉर्मेशन हो गया है कि जो हम एनर्जी है उसको सेव करने को लेकर के काफ़ी ज़्यादा एलईडी लाइट जो है अभी वो दिखाई देती हैं। तो उसके चलते इन कीट पतंगों पर बहुत ज़्यादा प्रभाव यहाँ पे पड़ा है। तो ऐसी स्टडी निकल के सामने आई है, बता रहे हैं कि एलईडी लाइट के किफ़ायती होने के साथ साथ इसके नुकसान भी हैं कि रोशनी कीट पतंगों के लिए घातक साबित हुई है, इससे उनकी आबादी घट रही है। तो ये बात निकल के यहाँ पे आई है। तो बात करें कि इको फ्रेंडली हो प्रकाश, Newcastle University professor Darren Evans का कहना है कि सार्वजनिक और वन्यजीव दोनों की रक्षा की आवश्यकता है। प्रकाश की तकनीक ऐसी होनी चाहिए जिससे जीवों और वातावरण पर नकारात्मक प्रभाव ना पड़े। UK Centre for Ecology and Hydrology के प्रमुख डगलस बोयस ने कहा कि स्ट्रीट लाइट वाली सड़क पर कीटों की आबादी में सैंतालीस फीसदी और घास व सूक्ष्म वनस्पतियों में सैंतीस फीसदी की कमी यहाँ पे देखने को मिली है। तो ये प्रभाव कुछ पड़ रहे हैं एलईडी लाइट के। मुझे आशा है कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो जल्द से लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें ताकि और भी लोग वीडियो का फायदा उठा सकें। आप मुझे अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में भेज सकते हैं या मुझे ईमेल भी कर सकते हैं। इसी के साथ धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।